हाँ जी, सारा बयान राम राम। मैं आपके साथ राजेंद्र प्रसाद बबलू खोकर। देखो भाई, आज है चौदह अप्रैल और आज हमारे बाबा साहब का जन्मदिन है। तो मैं बाबा साहब का आभारी हूँ। क्यों? आप भी आभारी हो, पूरा भारत आभारी है, क्योंकि उन्होंने हमारे इस पुरुष प्रधान समाज को, जातिवादी समाज को आईना दिखाया। उन्होंने हम जैसे लोगों को तार्किक रूप से सोचना सिखाया। तो बाबा साहब अपना प्रेरणा स्रोत मानते थे, वो थे ज्योतिबा फुले साहब या ज्योतिराव फुले साहब। इनको अपना प्रेरणा स्रोत मानते थे महात्मा। तो अब आज की क्लास इस पे पढ़ेंगे कि महात्मा ज्योतिराव फुले साहब जी क्या थे, उन्होंने समाज में क्या सुधार किया। पहले एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ। जैसे भगवान बुद्ध, जिस समय भगवान बुद्ध धर्म प्रचार कर रहे थे, समाज सुधार कर रहे थे उस टाइम में, छठवीं सदी में, उस समय उन पे एक अंगुली माल नाम का डाकू आक्रमण करता है। कौन करता है? अंगुली माल या मान या माल मिलेगा नाम आपको, वो आक्रमण करता है भगवान बुद्ध पे। तो भगवान बुद्ध उनकी हत्या नहीं करते, ना ही कोई चमत्कार दिखाते, उसकी दशा पूछते हैं और उनका हृदय परिवर्तन करके उनको बौद्ध भिक्षु बनाते हैं। उसी तरह अठारहवीं सदी में महात्मा ज्योतिराव फुले साहब समाज सुधार कर रहे थे, हिंदू धर्म में सुधार कर रहे थे, एक नई चेतना लेके आ रहे थे समाज में। तो उन पे कुछ कट्टरवादी कुछ कट्टरवादी लोगों ने, उन्होंने ज्योतिराव साहब पे, फुले साहब पे आक्रमण करने के लिए दो रमोसी जाति के व्यक्तियों को भेजा जाता है। तो महात्मा फुले उनको साफ साफ अपना शिष्य बना लेते हैं, उनका मन परिवर्तन करके, ना उनका वध करते ना कुछ। उनमें एक टोडी राम जी थे जो सत्य शोधक समाज के स्तंभ बन के उभरते हैं लास्ट तक। एक ताउमर ज्योतिबा फुले साहब के अंगरक्षक बन के रहते हैं। तो आज हम इस महान आदमी के बारे में, महान आदमी भी नहीं कहूंगा, ये महामानव थे, ठीक, महात्मा। तो ये महान जो आत्मा है हमारे ज्योतिबा राव फुले साहब या ज्योतिबा फुले साहब के बारे में ये क्लास होनी है। तो आराम से समझेंगे कि यूपीएससी इसमें से आपसे क्या पूछती है, और मैं चाहता हूं यूपीएससी भी नहीं पूछे तो आपको भारतीय होने के नाते इनके बारे में जरूर पढ़ना है, ठीक। अब देखो थोड़ा सा ब्रीफ जानेंगे, संक्षिप्त में देखेंगे, पहले उनका थोड़ा वर्णन देखेंगे थोड़ा सा, फिर उसके बाद में आराम से डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक। देखो महात्मा ज्योति बाबा फुले, तो महात्मा ज्योतिराव फुले साहब ने क्या किया? पहला अछूतों के लिए काम किया, किसानों के मसीहा, हिंदू विधवा के उद्धारक और ब्राह्मणवाद के कट्टर शत्रु। अब ब्राह्मणों के शत्रु नहीं है वो, महात्मा ज्योतिराव फुले के सबसे ज्यादा सहयोग करने में समाज सुधारक में ब्राह्मण भी थे, जो उदारवादी ब्राह्मण थे।
कट्टरवादी ब्राह्मण नहीं थे। उन्होंने ब्राह्मणवाद का विरोध किया, कभी ब्राह्मणों का विरोध नहीं किया था ज्योतिराव फुले साहब। ये चीज थोड़ा याद रखना। Mahatma jyotirao phule साहब ने कहा कि समाज में क्या है, जातिवाद। तो वो समाज की क्या चाहते थे, पुनः रचना चाहते थे कि चार जो वर्ण व्यवस्था ये खत्म हो, समाज की पूर्ण रचना हो, और उस रचना का आधार बिंदु क्या हो, जन्म नहीं हो, जाति नहीं होगा, क्षेत्र नहीं होगा, कुल नहीं होगा, वंश नहीं होगा, उसका आधार होगा सामाजिक और न्यायिक समानता। ठीक, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे इन चीजों के बारे में। उन्होंने किसानों के लिए, देखो किसानों के लिए, श्रमिकों के लिए आंदोलन छेड़ा, इसके बारे में पढ़ेंगे आगे इसी चैप्टर में कि दीन बंधु न्यूज़पेपर में क्या क्या हुआ था। ठीक, देखो उन्होंने ब्राह्मणों की प्रशंसा की जो सामाजिक न्याय के समर्थक थे, लेकिन कट्टरपंथी जो ब्राह्मण थे वो इनका विरोध करते थे। ठीक, कट्टरपंथी इनका विरोध करते थे। तो महात्मा गांधी ने भी कहा कि, महात्मा गांधी जी ने एक बार कहा कि मैं महात्मा नहीं हूं, अगर हिंदुस्तान का कोई वास्तविक महात्मा है तो वह है jyotiba phule साहब। वास्तविक महात्मा कौन? Mahatma jyotirao phule साहब। दूसरा वीर सावरकर, उन्होंने भी कहा कि क्रांतिकारी समाज सुधारक थे, उन्होंने उपाधि दिया क्रांतिकारी समाज सुधारक, किनको? ज्योतिराव फुले साहब को। अब हम पढ़ेंगे कि jyotiba phule साहब को ये उपाधि क्यों दी गई। उस समय समकालीन महादेव गोविंद रानाडे भी थे समाज सुधार में, प्रार्थना समाज, आर्य समाज, आर्य समाज में भारतीय आर्य समाज, आदि ब्रह्म समाज, भारतीय ब्रह्म समाज, इनमें क्या थे, वो क्या सुधार कर रहे थे कि उनसे अब बढ़ के जो भगत सिंह जी ने जो रोल निभाया था आंदोलन में क्रांतिकारी, वही काम उनसे पहले समाज सुधार में Mahatma jyotirao phule साहब ने किया था। ठीक है, देखो Mahatma jyotirao phule साहब के जो दोस्त थे वो इनको क्या बोलते थे, हैं, तात्या साहब। क्या बोलते थे? तात्या साहब। किनको? ज्योतिराव फुले साहब को। ठीक, महाराष्ट्र में उन्होंने वाकई में एक अलग जगह किस चीज की, स्त्री, इन्होंने स्कूल खोले लेडीज के लिए, इन्होंने सत्यशोधक समाज की स्थापना की अठारह सौ तिहत्तर में, ब्राह्मणवाद को चुनौती दी, हिंदू विधवा विवाहों के लिए इन्होंने काम किया, अनाथ आश्रम खोले। अब इन सब चीजों की हम आगे बात करेंगे। ठीक है, तो अब चीज की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले कि Mahatma jyotirao phule साहब का जन्म कहाँ, तो जन्म महाराष्ट्र की पावन धरती पुणे में इनका जन्म होता है। कहाँ होता है? पुणे। ये महाराष्ट्र का मैप है। पुणे कहाँ, आप आपसे कोई पूछे कि भाई इस मैप में पुणे कहाँ है, तो मैं भी कहूंगा पुणे ये रहा, पुणे ये है पुणे। ठीक, कौन सा? ये है पुणे, ये है पुणे। बंबई ये रहा, ठीक है, ये पालघर आ गया, पालघर, थाना, ठीक है, इधर ये नासिक है, ये सतारा वाला, ये रत्नागिरी। यहाँ पे रत्नागिरी में किनका जन्म होता है? बाल गंगाधर तिलक साहब का। तो फुले साहब का जन्म कहाँ होता है? महाराष्ट्र में पुणे में। कब? अठारह सौ सत्ताईस में jyotiba phule साहब का जन्म होता है। हमारे फुले साहब, महात्मा फुले साहब का कब? 11 अप्रैल 1827, चार दिन पहले इनका जन्मदिन था। अब इनके फादर गोविंद राव जी थे और माता का नाम था चिमनाबाई। जन्म के एक साल के बाद में इनकी माता जी का देहांत हो जाता है, तो इनको लालन पोषण इनकी मौसी ने किया। Mahatma jyotiba phule क्यों बोलते हैं? पहला क्वेश्चन, ज्योतिराव फुले क्यों बोलते हैं? वैसे ये कृषक थे, ठीक, कृषक में माली इनकी जाति थी, ठीक। फुले साहब फुले क्यों बोलते हैं? इसका रीजन है, इनके दादा से भी तो फूलों का काम करते थे, तो इनके फिर टाइटल पीछे फुले लगने लग गया। किनके? ज्योतिराव फुले साहब के पीछे, ठीक। अब आपसे कोई पूछे तो आप सीधा सीधा बताना है कि इनके फादर जो गोविंद राव थे वो धार्मिक विचारों के थे। देखो फुले साहब ने कभी भी हिंदू धर्म नहीं छोड़ा, वो हिंदू धर्म सुधारक थे। जो चीजें हिंदू धर्म में रूढ़िवाद और कट्टरपंथों की वजह से जो चीजें घुसी है वो गलत है। इन्होंने इन चीज का खुल के विरोध किया, उन्होंने ब्राह्मणवाद का खुल के विरोध किया, वो कभी ईसाई नहीं बने, ठीक। अब इस चीज का ध्यान रखना। तो आपसे कोई पूछे इनका जन्म कहाँ हुआ, पुणे में हुआ, कहाँ, एक कृषक परिवार में होता है, मतलब निम्न वर्ग में, ठीक, कृषक वर्ग में इनका जन्म होता है। अब जब इनका जन्म होता है उस समय महाराष्ट्र की कुछ स्थिति बदली हुई होती है। क्या बदली हुई होती है स्थिति? देखो जन्म होता है 1828 में, लेकिन 1827 में जन्म होता है फुले साहब का। इससे 10 साल पहले महाराष्ट्र में एक घटना होती है। क्या घटना होती है? तृतीय आंग्ल मराठा वार हुआ है, तृतीय आंग्ल मराठा वार, मराठा आंग्ल वार या फिर आंग्ल मराठा वार। तीसरा 1817 से 1818, याद है कुछ? हम्म, वारेन हेस्टिंग, एक ये हेस्टिंग है, वारेन हेस्टिंग 1773 में था। इस समय हिंदुस्तान का गवर्नर जनरल था हेस्टिंग 1813 से 1823 के बीच में। तो तीसरा आंग्ल मराठा वार होता है। तो यहाँ की जमीन और जो पेशवा थे, पेशवा कौन थे? बाजीराव द्वितीय थे। देखो अब जो मैप में देखोगे ना इस एरिया में, ये ब्रिटिशर्स के अधीन आ गया ये एरिया महाराष्ट्र का, ठीक। तो इस एरिया पे अब पेशवा ने, तो पेशवा देखो तृतीय आंग्ल मराठा वार पूछे तो आपके दिमाग में आना चाहिए कब हुआ, 1817 से 1818। इसमें संधि भी होती है, कौन सी? देखो आपसे कोई पूछे, एक संधि थी मंदसौर की संधि, मैं ज्यादा नहीं जाना चाहूंगा, थोड़ा सा बता देता हूँ। आपसे कोई पूछे मंद मंदसौर की संधि है, और इसी समय भीमा कोरेगांव 1 जनवरी 1818, क्या हुआ था? 1818 भीमा कोरेगांव, ठीक। वहां पे क्या होता है, पेशवा हार जाते हैं, आस्ती में हार जाते हैं, फिर संधि कर लेते हैं। संधि करके बिठूर कहाँ पे, बिठूर कहाँ पे? कानपुर के पास में बिठूर में पेशवा को क्या करते हैं, हैं बाजीराव को वहाँ पे रहने दिया जाता है ब्रिटिशर्स। अब आपसे कोई पूछे कि तृतीय ये हुआ तो दूसरा कब हुआ था आंग्ल मराठा वार? देखो प्रथम अब हुआ तो दूसरा कब हुआ था? 1803 से 1805 के बीच में। हम्म, और इससे पहले कब हुआ था? 1803 से 1805 से पहले सत्रह में हुआ था प्रथम आंग्ल मराठा वार, सालबाई की संधि वगैरह। अब इनको मराठा वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे मैं ये कहना चाहता हूँ, महाराष्ट्र में पेशवाओं का पतन हो चुका है। अब डायरेक्ट कंट्रोल किनका है? ब्रिटिशर्स का है। जब पेशवाओं के समय कुछ कट्टर और रूढ़िवादी व्यक्तियों का प्रशासन में हाथ था और निम्न वर्ग पे अन्याय अत्याचार था। अत्याचार यह था कि उनको प्रशासन में उनके लिए कोई दरवाजे नहीं खुले थे, महिलाओं की कोई इज्जत नहीं थी, निम्न जाति की महिलाओं की कोई इज्जत नहीं थी। तो समाज में अमान्य व्यवहार था, परिस्थितियां लेकिन बदल गई। अब पेशवा की जगह कौन है? ब्रिटिशर्स। कौन है पेशवा की जगह? ब्रिटिशर आ चुकी है। अब परिस्थितियां बदलने की कंडीशन में है। जब ज्योतिराव फुले साहब का जन्म होता है उसी समय 10 साल पहले पेशवा का पतन हो चुका। अब फुले साहब का विवाह होता है। 13 साल की उम्र में माँ सावित्रीबाई फुले के साथ इनका विवाह होता है। इनके फादर गोविंद राव इन्हें पढ़ाते भी हैं, लेकिन विवाह के बाद में कुछ कट्टरपंथी और रूढ़िवादी व्यक्तियों ने गोविंद राव जी के कान भरे और उनकी पढ़ाई छुड़ा दी। तो फुले साहब का इतना लगन था पढ़ने में भाई साहब, पूरे दिन दुकान पे काम करते, रात को लाइटेन की लाइटेन की लाइट में पढ़ते थे, रोशनी में लाइटेन की। कौन? फुले साहब। इस लगन को देखते हुए गोविंद राव जी वापिस इनको ज्योतिबा बाई फुले साहब को 1841 में मिशनरी स्कूल में पढ़ने को भेजते। वहां पे उनका दोस्त बनते हैं सदाशिव गोवांडे। सदाशिव ब्राह्मण है, वो उनके जिगरी दोस्त बनते हैं। कौन? सदाशिव गोवांडे। अब आपसे कोई पूछे तो बता देना कि स्कूल की शिक्षा इनकी जैसी पूरी होती है तो अब स्कूल में क्या पढ़ते हैं? देखो उस स्कूल में सबसे ज्यादा Mahatma jyotirao phule साहब प्रभावित हुए थे, वो थे थॉमस पेन से। अब ये थॉमस पेन कौन भाई? देखो Mahatma jyotiba भाई फुले सबसे ज्यादा फेमस हुए थे थॉमस पेन की किताब थी, किताब का नाम था मनुष्य के अधिकार, कि आदमी के क्या क्या राइट है, ठीक। उसका किताब का नाम है राइट ऑफ मैन, लिखने वाले हैं थॉमस पेन। अब ये थॉमस पेन को छोटी मोटी हस्ती नहीं है, थॉमस पेन वही है जिन्होंने 1776 में जब अमेरिका का क्रांति हो रही थी उसमें भी इन्होंने किताब लिखी थी दी अमेरिकन क्राइसिस, अमेरिका की जो क्रांति। अब इधर फ्रांस में क्रांति हो रही है सत्रह सौ उनानबे में, इसमें ये किताब लिखते हैं। इस किताब में फ्रेंच रिवॉल्यूशन का थॉमस पेन सपोर्ट करते हैं। इस किताब में लिखते हैं कि सरकारें जितने भी है जो भी मानव को अधिकार मिला है ईश्वर से, उन अधिकारों को कभी भी हनन नहीं कर सकता है। सरकार का एकमात्र उद्देश्य क्या है? व्यक्ति और उसके अंतर्निहित अहस्तांतरित अधिकारों की रक्षा करना, जैसे विचारों की अभिव्यक्ति, स्वतंत्रता, कि उसके क्या विचार आ रहे हैं, वो अपने विचार व्यक्त कर सकता है, उसके विचारों को नहीं रोक सकते, उसकी स्वतंत्रता को नहीं रोक सकते, उसके सर्वांगीण विकास को नहीं रोक सकते। ठीक, किन चीजों को आप रोक नहीं सकते। अगर इसको रोकने के लिए जो भी सामाजिक संस्था बनी है, कौन सी, प्रत्येक सामाजिक संस्था जो राष्ट्र को लाभ नहीं पहुंचाती, जैसे वह जो नाजायज और विशेष कर है, कौन, राजशाही लोग, अभिजात वर्ग, इलाइट सोसाइटी, अगर ये लोग मनुष्य के जो भगवान ने अधिकार दिए, राइट दिए, अगर उनका उल्लंघन करते हैं तो ऐसी संस्थाओं को उखाड़ के फेंक देना चाहिए। फिर नेपोलियन बोनापार्ट आता है फ्रांस में। तो ये किताब है, इस किताब से प्रभावित हुए थे Mahatma jyotiba phule साहब। तो आपसे कोई पूछे किन से, थॉमस पेन से, इनकी किताब पढ़ी, उनसे प्रभावित हुई। जैसी स्कूल पूरी होती है अठारह सौ सैंतालीस में, Mahatma phule के एक दोस्त पंडित थे, ब्राह्मण थे, उनकी शादी में जाते हैं, वहां पे उनको अपमानित किया जाता है, कहा जाता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, एक शूद्र हो इस शादी में आ गए, तो वहां पे बहुत गलानी फील हुई Mahatma jyotirao phule साहब को। तो उन्होंने सोचा कि इसकी वजह क्या है, इस वजह के लिए उन्होंने कहा कि शूद्रों की, हम लोगों की जो है, उन्होंने सोचा कि सदियों से पीड़ित शूद्रों की दशा का मूल कारण क्या है। मूल कारण है कि ब्राह्मणों का की सर्वोच्चता, कि वो सर्वोच्च क्यों है, कि सारे प्रशासनिक पदों पे वो ही है। क्या शूद्रों की इस दशा का मूल कारण समाज में ब्राह्मणों की सर्वोच्चता। इस सामाजिक ढांचे के विरुद्ध उन्होंने क्या सोचा कि विरोध करने का निश्चय किया Mahatma jyotirao phule साहब। अब उन्होंने सोचा कि सामाजिक जो ये दासता है, सामाजिक ये जो दासता हम कह रहे हैं कि भाई अंग्रेज चले जाएं, उन्होंने कहा कि जो सामाजिक दासता है ना, ये, ये राजनीतिक दासता से भी ही बहुत बुरा है, बहुत बुरी है। और इसकी जड़ें क्या है, ये जाति पर क्या है, जाति। देखो राजनीतिक दासता से भी कहीं ज्यादा पहले शूद्रों को पढ़ने नहीं दिया जाता था, ठीक, कहते थे कि नहीं इनमें दिमाग नहीं है। जब पढ़े तो देखो बाबा साहब संविधान लिखा है हिंदुस्तान का, योगेंद्र जोगेंद्र मंडल, ठीक, पाकिस्तान का संविधान लिखा, मौका तो दो। तो इन्होंने कहा कि सामाजिक व्यवस्था इसको बदलना है। कि उन्होंने सोचा Mahatma jyotirao phule साहब ने। तो अब इसके लिए उन्होंने सबसे पहले क्या किया, अठारह सौ अड़तालीस में अति शूद्र और शूद्र लड़कियों के लिए स्कूल खोले। जैसे स्कूल खोले तो इनको टीचर नहीं मिला पढ़ाने के लिए। तो Mahatma jyotirao phule साहब ने पूरी रात को अपनी बीवी को, हर रात और दिन अपनी बीवी को पढ़ाते हैं और दिन में स्कूल में पढ़ाते हैं। फिर अपनी बीवी से स्कूल के बच्चों को पढ़ाने के लिए भेजा माँ सावित्रीबाई फुले को। जब माँ सावित्रीबाई फुले स्कूल में पढ़ाने जाती तो कुछ जातिवादी लोग, रूढ़िवादी और कट्टरपंथी लोगों ने सावित्रीबाई फुले पे कीचड़ और पत्थर फेंके, फिर भी ये नहीं रुके।
ज्योतिबा राव फुले साहब उन्होंने पढ़ाना जारी रखा। उसी बीच कुछ कट्टरपंथी और रूढ़िवादी लोगों को बहकावे में आके इनके फादर गोविंद राव इनको घर से निकाल देते हैं। घर से निकलने के बाद में भी माँ सावित्रीबाई के साथ ज्योतिराव फुले साहब अपने मिशन पे लगे रहते हैं। इनका सहयोग करते हैं तब सदाशिव गोवांडे, जो ब्राह्मण है, ठीक, सहयोग करते हैं इस कट्टरपंथी और रूढ़िवादी समाज को, जो जर्जर हो चुकी व्यवस्था उसको खत्म करने में, उसके खिलाफ आवाज़ उठाने। तो सदाशिव गोवांडे जब स्कूल खुलते हैं तो सदाशिव गोवांडे क्या करते हैं भाई? स्कूल में प्रत्येक स्कूल के छात्र और छात्राओं को दो रुपये प्रति माह पैसे देना, अनुदान देना, उनकी ज़रूरत की चीज़ें, स्लेट वगैरह देना। स्कूल में पढ़ाने वाले विष्णुपति थाटे, ये भी पंडित थे, स्कूल में पढ़ाते थे ज्योतिबाई फुले साहब के। अब उसी समय जो सार्वजनिक जलाशय थे वहाँ पे पानी पीने के लिए मना कर दिया रूढ़िवादी लोगों ने। तो ज्योतिबाई फुले ने खुद के पैसों से उस स्कूल में जलाशय खुदाया। देखो आजकल क्या होता है, बड़ी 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 स्कूलें खुलती हैं, आपसे पाँच लाख रुपए लेती हैं, दो लाख रुपए लेते हैं। ज्योतिबा Mahatma Jyotirao Phule free of cost कर रहे हैं, फ्री ऑफ़ कॉस्ट ये बंदा काम कर रहा है, जलाशय खोद रहा है फ्री ऑफ़ कॉस्ट, बच्चों को दो रुपए पैसे भी दे रहा है। आज हम पैसे दे के पढ़ रहे हैं, Mahatma jyotirao phule आपको पैसे दे रहे थे पढ़ने के, दो रुपए प्रति माह बच्चों को, ठीक। स्कूल में प्रत्येक बच्चे को कपड़े दिए जाते हैं, खाना दिया जाता, हर चीज। आज हम मिड डे मील की बात करते हैं, कितना लेट शुरू हुआ है हिंदुस्तान में आजादी के बाद में मिड डे मील है। मिड डे मील आया कब? अब आया बीस साल पहले। कब था मिड डे मील? था ही नहीं। शुरू में तो आज महात्मा फुले साहब बिना सरकारी सहयोग के मिड डे मील दे रहे हैं स्कूल में बच्चों को, है उनको कपड़े दे रहे हैं, हैं? पर अब इस तरह से महात्मा फुले ने जैसे स्कूल खोले, बच्चे आने लगे। इससे पहले शूद्र और अति शूद्रों को शिक्षा प्राप्त करने का कहीं कोई स्थान नहीं था। इन्होंने मतलब कल्पना ही नहीं कर सकते थे। स्कूली बच्चों के लिए दरवाजे खोल दिए किन्होंने? Mahatma jyotirao phule. ये क्रांति थी। उस समय कुछ रूढ़िवादी इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करे तो उन्होंने स्कूल के टीचर विष्णुपति थाटे को भी मजबूर कर दिया स्कूल में पढ़ाने से, कहा कि आप स्कूल में नहीं पढ़ो। फिर भी ज्योतिबाई फुले साहब का संघर्ष जारी रहता है। फिर वो एक एक इस स्कूल के बाद में तीन चार और स्कूलें खोलते हैं। तो दूसरी स्कूल खोली जाती है, उसकी प्रधानिका भी अध्यापिका जो मुख्य अध्यापिका है माँ सावित्रीबाई फुले को बनाया जाता है। फिर उसके बाद में तीन चार स्कूलें और खोली जाती है, तो उसके लिए महिला शिक्षा समिति बनती है। यह समिति जितनी स्कूलें खुल रही है उनको रेगुलेट करती थी, वहाँ के बच्चों से कोई पैसा नहीं लिया जा रहा, ठीक। मतलब पूरे महाराष्ट्र में स्त्री एजुकेशन के लिए Mahatma jyotirao phule साहब ने बच्चों के लिए, स्त्री के साथ स्टूडेंट्स लड़के हैं उनके लिए भी, उनको फ्री में खाना देना, ड्रेस देना, उनको लेने, लड़कियों को लाना और ले जाने की भी व्यवस्था की। आजकल हम देखते हैं कि बच्चे पैसे दे के भी जो मिनी वैन वगैरह आती है स्कूलों में, पूरे रूल रेगुलेशन तोड़ के बच्चों को भेड़ बकरियों की तरह भर के ले जाते हैं। Mahatma jyotirao phule साहब फ्री ऑफ कॉस्ट।
हम्म खाना होना सब कुछ देते थे। अब अब जब Mahatma jyotiba phule साहब ये काम करने लगे तो इस प्रबंधन को देखते हुए Mahatma jyotiba phule साहब को बंबई सरकार ने कुछ अनुदान दिया, पचहत्तर रुपए महीना अनुदान देना शुरू किया। किनको? Mahatma jyotiba phule साहब। किन्होंने देना शुरू किया? बंबई सरकार ने। उनका ये प्रयास देख शूद्र जाति के जो काम किया उस चीज को देखते हुए अब सरकार ने इनको सम्मानित भी किया ब्रिटिशर्स ने। अब ये चीजें रूढ़िवादी लोगों को पसंद नहीं आई कि उस समय सरकार उन रूढ़िवादी लोगों को ही शिक्षा का पूरा बर्डन दे रखी थी। तो जलन तो जल लो, लेकिन ज्योतिबाई फुले का सार्वजनिक रूप से क्या हुआ? सम्मान हुआ। तो कट्टरपंथियों ने बहुत सारी जगह यह भी कहा कि इनकी स्कूल में मत पढ़ाओ, लेकिन Mahatma jyotiba phule free of cost बच्चियों को पढ़ा रहे थे। उन्होंने स्कूलें खोले। अब उसी समय अब कहते हैं कि अस्पृश्यता का विरोध, उन्होंने घोर विरोध किया कि अस्पृश्यता का मतलब है क्यों? कि वो अज्ञानता है। अज्ञानता इसलिए कि हम पढ़े लिखे नहीं तो हमें पता नहीं कुछ चीजों का, हम प्रशासनिक चीजों में जा ही नहीं पा रहे, देश में क्या हो रहा है हमें पता ही नहीं है। तो अस्पृश्यता का और जातिवाद का बहुत जबरदस्त से घोर विरोध किया जो Mahatma jyotiba phule साहब। ठीक, अब इसके बारे में उन्होंने स्टेटमेंट दिया था, जो महिला शिक्षा समिति बनी थी उसकी बैठक थी, उस बैठक में कहा कि नीची और अछूत लोगों को शिक्षा से बढ़ के कोई नहीं है उनका, कि आपको रोटी मिले ना मिले लेकिन शिक्षा जरूर मिलनी चाहिए। आप रईसाई में मत रहिए, दो टाइम की रोटी मिलती बहुत है, सुख सुविधाएँ बाद में ले लेना, पहले शिक्षा। उसी समय उसी सभा में सदाशिव गोंडे जो ब्राह्मण है, लेकिन प्रगतिशील ब्राह्मण, रूढ़िवादी ब्राह्मण नहीं है, जो ब्राह्मणवाद के खिलाफ आवाज उठा रहे थे, वो कौन थे? सदाशिव गोवांडे। उन्होंने कहा कि हमारे देशवासियों की अज्ञानता ने उन्होंने उनको कहाँ ले गए? अंधविश्वास और दासता की ओर धकेल दिया। आपको पता ही नहीं, सपोज कोई आदमी बीमार हो गया, अब बाबा के पास थोड़ा ले जाओ, डॉक्टर के पास ले जाओ भाई। बाबा जरूरी है समाज में, लेकिन वो अध्यात्म के लिए जरूरी है। आपका मन शांत हो और आपको गलत राह में ना ले जाए, सत्य की राह पे ले, लेकिन इलाज तो नहीं कर सकते वो किसी चीज का। ठीक, अब अज्ञानता समाज की खतरनाक बीमारी है, ये सदाशिव गोंडे साहब ने कहा, जिसका उचित उपचार आवश्यक है। इस बीमारी का मूल कारण क्या है? जातिवाद और जाति प्रथा। हिंदुस्तान में उस समय जाति प्रथा सबसे बड़ी भी, आज भी आप देखोगे छुटपुट जगह पे लोग कहते हैं कि पढ़े लिखे लोग जातिवादी नहीं। मुझे लगता है कि आज ऑफिशियल तो नहीं कह सकते, अधिकतर सबसे ज्यादा बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूट हो जो पढ़े लिखे खुद को इंटेलेक्चुअल मानते हैं, वो सबसे ज्यादा जातिवादी लोग।
सबसे ज़्यादा। वो आपकी जात देख के आपके साथ व्यवहार करेंगे। ये सच है। ठीक? मूल कारण जाति प्रथा है, जिसमें सर्वाधिक पीड़ित निम्न जाति के लोग हैं। सर्वप्रथम इस निम्न जाति के लोगों को क्या करना चाहिए? अज्ञानता को दूर करना चाहिए। अब इन्होंने कहा, Mahatma jyotiba phule ने कहा कि आपको शिक्षित होना बहुत ज़रूरी है। तो उन्होंने अस्पृश्यता का भी विरोध किया कि इन्होंने ज्योतिबा फुले साहब। अब उसी समय वुड डिस्पैच आता है। वुड डिस्पैच एक ज्योतिबा बाई फुले साहब के लिए, ज्योतिबा फुले साहब के लिए जो उनके विचार थे उनको बल देने का एक महत्वपूर्ण काम किया था वुड्स डिस्पैच। अब ये वुड डिस्पैच क्या है, देखो मैकॉले आया 1835 में, वो शिक्षा की नीति लेके आया, उसके बाद में अठारह सौ चौपन में वुड डिस्पैच आता है, इसके बाद में 1880 में हंटर आता है। तो वुड कौन था? देखो वुड डिस्पैच आता है, इसका नाम है चार्ल्स वुड। ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष था, ठीक है, पढ़ेंगे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, बाद में पिट्स वगैरह एक आया तो उनमें आए थे। ये हिस्ट्री का अलग चैप्टर है। तो अठारह सौ चौपन में शिक्षा में सुधार के लिए आया, जिसे भारत का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। इसमें एक घोषणा होती है कि किसी भी छात्र को उसकी जाति के आधार पर स्कूल, स्कूल और कॉलेज में प्रवेश कर रहे जाने पे इनकार नहीं किया जाएगा। दूसरा, जो भी व्यक्ति व्यक्तिगत आधार पर स्कूल कॉलेज स्टैब्लिश कर रहा है उसको प्रोत्साहन दिया जाएगा, उसके साथ साथ आर्थिक अनुदान भी दिया जाएगा। जब वुड डिस्पैच आता है उसमें हिंदुस्तान में तीन यूनिवर्सिटी खुलती है। नॉर्मल आपसे पूछे तो सीधा बताना, कलकत्ता, मद्रास और बंबई अठारह सौ सत्तावन में। वुड डिस्पैच के बाद में कौन सा आता है? हंटर। हंटर में कौन कौन सी खुलती है? पंजाब और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी। हम्म, तो पंजाब खुलती है अठारह सौ बयासी तिरासी में और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी खुलती है अठारह सौ सत्तासी में। इनको पढ़ेंगे जब अपन वो एजुकेशन वाला चैप्टर करेंगे। वैसे वीडियो बना रखा है मैंने एजुकेशन पे, आप देखना इनका क्रम कुछ है। तो वुड डिस्पैच ने Mahatma jyotiba phule साहब को एक और बल दिया, उनको ताकत दी। अब देखो वुड डिस्पैच के समय ही लोक शिक्षा विभाग बना था, UPSC क्वेश्चन पूछती है अठारह सौ पचपन में उसी समय, है ना। तो आपको अगर कॉलेज वगैरह पूछे तो आप जाके आज ये पढ़ोगे वुड डिस्पैच के बारे में, जब अपनी क्लास आएगी अगली उसमें पढ़े। अब Mahatma jyotiba phule साहब लिखने भी लगे, वो बुक्स वगैरह लिखते हैं कि, कि हमें समाज में किसी भी अंधविश्वास में नहीं पढ़ना है, रूढ़िवादी चीज़ों को फॉलो नहीं करना है। तो उन्होंने 1855 में किताब लिखी तृतीय रतन। अब आपसे कोई पूछे ये तृतीय रतन किताब किसकी है, एक नाटक है। इसमें बताया कि जो पौराणिक मान्यताएं हैं उनके ऊपर इन्होंने अपना तार्किक रूप से उनका भंडाफोड़ किया। तो अब इस चीज को लेकर कट्टर और रूढ़िवादी लोग इनके खिलाफ हो और इनको मारने के लिए दो रामोसी समुदाय के व्यक्तियों को भेजा जाता है, जिनमें एक टोडी राम जी भी थे। जो वो रात को मारने जाते हैं तो ज्योतिबा बाई फुले साहब सो रहे थे, तो ज्योतिराव फुले साहब की नींद खुली तो उनसे पूछा कि आप कौन हो? कहा हम आपको मारने आए हैं और हमको एक हजार रुपये आपकी मारने की सुपारी मिली। तो ज्योतिबा साहब कहते हैं कि आपको, आप मुझसे मारो, आप मुझे मारना चाहते हो, इसका मतलब आपको इससे फ़ायदा है। कहा कि फिर मुझे मार दो। कम से कम मेरी मृत्यु से निम्न वर्ग को फ़ायदा ही हो रहा है तो भी मैं मरने को तैयार हूँ और अपनी वाइफ को कहते हैं, माँ सावित्रीबाई फुले को, कि मैं मर जाऊँ फिर भी निम्न वर्ग के लोगों के, इन रमोसियों के लोगों को, सब लोगों के बच्चों को पढ़ाना जारी रखना। इस चीज़ को सुनते ही दोनों जो हत्यारे आए थे, उनका हृदय परिवर्तन है कि ये व्यक्ति हमारे बच्चों को पढ़ाने के लिए इतना प्रयास कर रहा है, हम लोग इतने गिरे हुए हैं कि इसी को मारने आ गए अकारण। तो ये देखो, उनके ये स्टेटमेंट है, ये गुलामगिरी में स्टेटमेंट लिखा हुआ है। आप उसमें देखो, यदि मेरी हत्या से तुम्हें लाभ होता तो मेरा सर तुम्हारे सामने है। ये मेरे लिए बड़े गर्व की बात होगी कि जिन निर्धन व निम्न जाति के लोगों के उत्थान के लिए मैंने काम किया, अगर आज वही मेरा सर काट रहे हैं तो क्यों मेरी मृत्यु भी उन्हें लाभ हो रहा है? तो अब इसके ऊपर तो दोनों जो हत्यारे थे उन्होंने कहा कि जिन्होंने जिन रूढ़िवादी और कट्टरपंथी लोगों ने आपको मारने के लिए भेजा है, हम उनको जाके मार तो ज्योतिबा बाबा फुले साहब ने कहा कि बदले की राजनीति गलत है, बदला लेना भी गलत है, किसी भी चीज व्यक्ति को माफ करना चाहिए। उन्होंने कहा सर्वाधिक गौरवपूर्ण प्रतिशोध क्या है? क्षमा, उनको माफ कर दो। इनमें से एक बनता है ज्योतिबा राव फुले साहब का अंगरक्षक, दूसरा टोडी राम जो सत्य शोधक समाज का एक स्तंभ बनता है। उन्होंने किताब भी लिखी थी वेदाचार। ठीक, अब आपसे कोई पूछे वेदाचार क्या है तो इस चीज के ऊपर आप बता दें। तो तृतीय रतन भी पूछे कोई, इसके बारे में आपको बताना। इसके बाद में उन्होंने किताब लिखी गुलामगिरी। जैसे गुलामगिरी लिखी, आपको गुलामगिरी मुझे लगता है पढ़ना चाहिए, कोई ज्यादा महंगी नहीं है, डेढ़ सौ रुपए में मिल जाएगी गुलामगिरी। समकालीन ज्योतिबा राव फुले साहब, ज्योतिबा फुले साहब, इनके समय जो हिंदुस्तान में घटनाएं थी वो गुलामगिरी में आपको मिल जाएगी। अभी बराक ओबामा जब आए थे हिंदुस्तान, उनको गुलामगिरी दी गई थी किताब हिंदुस्तान की तरफ, भारत सरकार की तरफ से महाराष्ट्र के सीएम ने दी थी। तो गुलामगिरी कब लिखी गई? अठारह में। इस गुलामगिरी किताब में बताया गया है कि दलित शूद्र जो किसान है, सारे लोग, ये लोग गुलाम क्यों है, मेन वजह क्या है, इनको कौन बेवकूफ बना रहा है, तो इस किताब में आपको मिलेगा गुलामगिरी में। ये किताब वैसे बारह आना की थी अदर लोगों के, लेकिन शूद्रों के लिए, अति शूद्र के लिए ये थी छह आना, मतलब दलित वर्ग के लिए ये थी छह आना। देखो दलित शब्द वैसे दिया था किन्होंने? ज्योतिबाई फुले साहब, ज्योति बाई सॉरी ज्योतिराव फुले साहब, बाई बोलो ज्योतिबा, तो ज्योतिराव फुले साहब ने दलित शब्द दिया। मराठी शब्द है दलित। दलित का मतलब होता है बिखरा हुआ, टूटा हुआ, जो सामाजिक बेड़ियों में, सामाजिक प्रेशर में टूट चुका है। तो दलित शब्द क्या है? मराठी है। तो उन्होंने कहा कि दलित टूटा हुआ है, हर जगह से तोड़ दिया दलित को, सामाजिक आधार से, आर्थिक आधार, हर जगह से। तो उन्होंने दलित शब्द का भी इस्तेमाल किया मराठी लैंग्वेज में। दूसरा, इन्होंने हर चीज का भाषा का माध्यम मराठी, किन्होंने?
Mahatma jyotiba phule साहब ने। जैसे महात्मा बुद्ध ने अपना प्राकृत भाषा को रखा। अब उसी समय Mahatma jyotiba phule के समय देखो, महाराष्ट्र में एक समाज सुधारक और थे, वो थे हमारे महादेव गोविंद रानाडे साहब। कौन थे? महादेव गोविंद रानाडा रानाडे साहब। तो रानाडे साहब, अब मैं थोड़ा बताना चाहूंगा, महादेव गोविंद रानाडे जी ये है। कौन? महादेव गोविंद रानाडे, महादेव गोविंद रानाडे। अब छोटा सा क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन? गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले के राजनीतिक गुरु कौन? महादेव गोविंद रानाडे साहब। तो मतलब महात्मा गांधी के दादा गुरु कौन? महादेव गोविंद रानाडे साहब। तो महादेव गोविंद रानाडे से समाज सुधारक थे महाराष्ट्र में। उन्होंने 1861 में, कब? 1861 में रानाडे साहब ने विधवा विवाह संघ की स्थापना की। इन्होंने जातिवाद का विरोध किया। इन्होंने कहा कि विधवाओं का वापस विवाह होना चाहिए। इन्होंने बाल विवाह पे ताल ठोकी पूरे महाराष्ट्र में। मेरी बात सुनते रहना, बाल विवाह पे इन्होंने ताल ठोकी कि बाल विवाह अभिशाप है, ये चीजें गलत है, ये चीजें ठीक। इन्होंने कहा कि विधवाओं का मुंडन करना गलत है, विधवाओं का पुनर्विवाह जरूर होना, पुनर्जोर से उन्होंने काम किया। इस चीज के लिए इनको ब्रिटिश सरकार ने एक उपाधि दी, राव बहादुर। क्या उपाधि दी? राव बहादुर। अब राव बहादुर उन लोगों को दिया जाता है जो समाज सुधार में, ब्रिटिश उपनिवेश काल में जो समाज सुधार में अच्छा काम कर रहे हैं, उनको राव बहादुर दिया जाता है। राव बहादुर हिंदुओं को मिलता था राव बहादुर, इस्ला पारसी और मुस्लिम को मिलता था खान बहादुर की उपाधि। क्या मिलती थी? खान बहादुर। उनको क्या दिया जाता था? खान बहादुर। सिख को दिया जाता था सरदार बहादुर, ये उपाधि। तो ये उपाधि किनके पास है? महादेव गोविंद रानाडे साहब के पास। महादेव गोविंद रानाडे के साथ पास ये भी उपाधि थी, most eminent order of the Indian empire. मतलब समाज सुधार में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बाल विवाह पे ही बोल रहे हैं। लेकिन 1873 में महादेव गोविंद रानाडे साहब की पत्नी का निधन हो जाता है। तब इनकी उम्र होती है 32 साल। तो महादेव गोविंद रानाडे साहब विवाह करते हैं रमाबाई रानाडे जी के साथ। वो 11 साल की बच्ची थी। तो इस चीज के ऊपर ज्योतिबाबाई फुले साहब कहते हैं कि महादेव गोविंद रानाडे साहब, इनकी आपस में बहस आप पढ़ोगे, भारत एक खोज डीडी नेशनल पे एपिसोड आप देखना जाके, कहते हैं कि आपने ये क्या किया, आप खुद विधवा विवाह संघ की स्थापना कर चुके हैं, आप राव बहादुर की उपाधियां ले रहे हैं, आप खुद बाल विवाह कर रहे हैं, आपकी उम्र 32 साल है, 11 साल की बच्ची से आप विवाह कर रहे हो, आपको शर्म आनी चाहिए।
पहली लताड़। दूसरी लताड़ उन्होंने लगाई तब महादेव गोविंद रानाडे साहब को। महादेव गोविंद रानाडे साहब बम्बई हाईकोर्ट के जज, जस्टिस भी रह चुके हैं उस समय के। महादेव गोविंद रानाडे साहब की बहन विधवा हो जाते हैं, वो अपनी बहन का पुनर्विवाह नहीं कराते। तो गोविंद Mahatma jyotiba phule साहब कहते हैं, महादेव जी ये क्या कर रहे हो आप? आप तो पूरी दुनिया में कह रहे हो विधवा विवाह होना चाहिए, इसका समर्थन मैं भी करता हूँ, आप अपने घर, घर से शुरुआत क्यों नहीं करते? तो भाई देखो, सब लोग चाहते हैं भगत सिंह पैदा हो, लेकिन अपने घर में कोई भगत सिंह नहीं चाहता। मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा। तो समकालीन समाज सुधारक थे महादेव गोविंद रानाडे। तो तभी क्रांतिकारी वीर सावरकर साहब ने क्रांतिकारी क्यों बोला jyotiba phule साहब को? वो हर चीज पे अडग है। देखो, ज्योतिराव फुले साहब के बच्चा नहीं हुआ, ज्योतिराव फुले साहब के ससुर ने उन पे दबाव डाला कि आप दूसरा विवाह करो, उन्होंने कहा नहीं करूंगा, मैं समाज सुधारक हूं, मैं क्या लोगों को मुंह दिखाऊंगा। दूसरा विवाह नहीं करते हैं। वो कहते हैं कि मेरे में कमी, मेरी बीवी में क्या कमी, मेरे में भी कमी हो सकती है, मैं मेरी बीवी को नहीं छोड़ूंगा। ठीक, ये थे ज्योतिराव फुले साहब, एक पत्नी को मानने वाले। तो उसी समय देखो एक और घटना घटती है, ब्रह्म समाज का नाम लेते हैं। ब्रह्म समाज, उम, समाज सुधारक थे। 1828 में राजा राममोहन राय साहब ने स्थापना की। फिर बागडोर आती है रविंद्रनाथ टैगोर जी के फादर देवेंद्रनाथ टैगोर जी ब्रह्म समाज का नेतृत्व करते हैं। तो उनका नेतृत्व रहता है आदि ब्रह्म समाज। तो ब्रह्म समाज दो भागों में टूटता है 1866 में। तो थोड़ा सुनाना बताना चाह रहा हूं, 1866 में ये यूपीएससी पूछती है कि ब्रह्म समाज कितनों में टूटता है? दो में टूटता है ना। तो आदि ब्रह्म समाज की का लीडरशिप कौन करते हैं? देवेंद्रनाथ टैगोर, जो रविंद्रनाथ टैगोर के फादर है। जबकि भारतीय ब्रह्म समाज का नेतृत्व कौन करते हैं? केशव चंद्र सेन साहब करते हैं। केशव चंद्र सेन भी कहते हैं कि बाल विवाह अभिशाप है, बड़ी बड़ी बातें होती है। बुद्धिजीवी वर्ग हैं, कुछ भी बोल सकते हैं भाई, मैं भी आदर करता हूं केशव चंद्र सेन साहब का, लेकिन इस चीज पे उनका मेरा ओपोजिशन है। उन्होंने अपनी 11 साल की बच्ची का विवाह कूच बिहार के राजकुमार से कर दिया, अपनी बेटी सुनीति देवी का। तो कथनी और करनी में उन समाज सुधारक में फर्क था, लेकिन Mahatma jyotiba phule साहब ऐसे नहीं थे। जो उन्होंने कहा उन्होंने वो किया। तो आप समकालीन समाज सुधारक देखिए और Mahatma jyotiba phule साहब को देखिए कि वो कभी समाज के दबाव में नहीं आए। बाकी के समाज सुधारक जो बुद्धिजीवी थे वो समाज में दबाव में आ रहे थे। महादेव गोविंद रानाडे साहब ने कहा कि मेरी बहन का जो विधवा हो चुकी विवाह इसलिए नहीं कर सकता कि मैं समाज के दबाव में हूं, लोग मुझे कहेंगे कि तू हिंदू धर्म विरोधी हो गया। हिंदू धर्म विरोधी क्या है? हिंदू धर्म सुधारक थे आप। तो ठीक, अब आगे चलते हैं।
अब इसी समय ज्योतिराव फुले साहब, वो कहते हैं कि औरत को तो प्रकृति ने कमज़ोर बनाया, लेकिन इसका अर्थ यह नहीं है, क्या नहीं है? इसका अर्थ यह नहीं है कि पुरुष उस पर अत्याचार करे। एक पत्नी के जीवित रहते आप दूसरी शादी करना गलत है, पत्नी पे ही अत्याचार। जैसे मैंने अभी बताया कि Mahatma jyotiba phule साहब के लड़का नहीं होता है तो खुद उनके ससुर मतलब माँ सावित्रीबाई फुले के पिताजी भी कहते हैं कि आप दूसरी शादी कर लो, वो मना कर देते हैं कि नहीं, कहा कि मुझमें भी तो कमी हो सकती है। कहा कि jyotiba phule साहब ने कहा कि देखो कि समाज में विधवा विवाह होने पे ब्राह्मणों ने क्या कर दिया, प्रतिबंध लगा दिया। अब कोई जवान लड़की विधवा हो गई, अठारह साल की, चौदह साल की, तेरह साल की है, बारह साल की है, विधवा हो गई, अब उसका विवाह नहीं होगा ताउम्र, क्या उसका जीवन नहीं है? उसका जीवन है कि उसका विधवा विवाह नहीं होगा, प्रतिबंध था। लेकिन फिर क्वेश्चन करते हैं ज्योतिराव फुले साहब कि जो बुढ़े हो चुके हैं, वृद्ध पुरुष है, वो जवान लड़कियों से शादियाँ करते हैं, उन पे प्रतिबंध क्यों नहीं है? वो भी तो उनकी पत्नी खत्म हो जाती है, फिर वो जवान लड़कियों से शादी करे, जैसे महादेव गोविंद रानाडे साहब बत्तीस साल की उम्र की ग्यारह साल की लड़की से शादी कर रहे हैं, जबकि वो खुद बाल विवाह का विरोध करते थे। कहा ये क्या है? उन्होंने ये भी कहा कि अगर यदि एक पुरुष तीन शादी कर लेता तो समाज उसकी मान्यता देता, अगर एक औरत कर लेगी तो समाज इसको बर्दाश्त नहीं करता है। उन्होंने कहा कि पुरुषों और औरतों के लिए नियम अलग-अलग क्यों है? कहा ये नियम अलग क्यों है? हम तो भगवान की नजर में सब अच्छे हैं, आप अलग नियम क्यों है? दलितों के लिए अलग नियम क्यों? ये सब कुछ जातिवादी व्यवस्था क्यों है? हमको कौन धोखे में रख रहा है? ये रूढ़िवादी लोग क्यों कर रहे हैं ऐसा? तो उनका ये जवाब था समाज से, समाज ये दवा जवाब नहीं दे पाता। किनको? Mahatma jyotiba phule साहब को जवाब नहीं दे पाते। तो उन्होंने कहा कि जो ब्राह्मणों के पास अधिकार है वो शूद्रों के पास भी अधिकार होने चाहिए, ये अलग अलग क्यों? अब Mahatma jyotiba phule साहब विधवा का उत्थान करने के लिए काम करते हैं, वो विधवा विवाह कराते हैं। अब हिंदुस्तान में उसमें एक और समस्या थी। देखो विधवा विवाह कौन करा रहे हैं? Mahatma jyotiba phule साहब। फुले साहब से थोड़ा समय पहले, मैं उसी के समकालीन टाइम में फुले साहब की अठारह सौ तिरपन में पूना में एक समिति बैठती है, कहा कि विधवा विवाह होना चाहिए नहीं, उसी समय रूढ़िवादी इसका विरोध कर देते हैं, तो समिति के विचार सारे खत्म हो जाते हैं। लेकिन jyotiba phule साहब ने इसका समर्थन किया और विधवा विवाह कराते हैं। अब इस विधवा विवाह में आपसे कोई पूछे कि उसमें समकालीन स्थिति क्या थी विधवाओं की, देखो अगर लड़की चौदह साल की एक बार भी ससुराल नहीं गई है और उसकी भी तो इच्छा है खेलने की, उसको टकला कर दिया जाएगा, बाल उतार दिए जाएँगे, कपड़े रंगीन नहीं पहन सकती, ठीक। दूसरा अच्छा खाना नहीं मिलेगा, नीचे सोना मिलेगा। सोचो आपकी माँ बहन के साथ ऐसा होगा तो आप क्या, क्या आज आपकी मम्मी के साथ ऐसा हो, आप बर्दाश्त करोगे? उस समय होता था। आपकी बहन के साथ आज ऐसा हो तो आप बर्दाश्त करोगे? उस समय होता था। और वो ललक जगाने उस आवाज के खिलाफ खड़ा होने वाला एक ही आत्मा था, वो महात्मा, वो महामानव ज्योतिराव फुले साहब।
औरतों को। अब मान लो कोई विधवा है, उसके बच्चे हैं, लेकिन वो अपने बच्चे की शादी में नहीं जा सकती। अब अब शकुन मानते थे, कहते नहीं भाई ये विधवा है, इसका मुँह देख लिया, गलत है, नंगे पैर रखना, अशुभ मानना, मतलब उसको टोंट मिलता रहता। तो महात्मा ज्योतिराव फुले साहब ने अनाथ आलय स्टैब्लिश किए। अब उस ये अनाथ आलय क्यों, देखो अनाथ आलय बनाए, उस समय ईसाई लोग जो भी अनाथ बच्चे होते थे उनका ईसाईकरण करते हैं, मतलब उनको धर्म परिवर्तन करते हैं। Mahatma jyotiba phule साहब ने बहुत सारे हिंदू बच्चों को ईसाई होने से बचाया। उन्होंने अनाथालय खोले जहाँ पे विधवाओं के बच्चे का प्रसव करा सके। अब विधवाओं के बच्चे कैसे, देखो कंसेप्ट बताता हूँ। कोई औरत विधवा हो गई, चौदह साल है, जब यौवन में आते हैं किसी के साथ, देखो उस समय थी कुरीतियां, औरतों का शोषण होता था। जैसे काशीबाई का मैं नाम लेना चाहूंगा। काशीबाई जो ब्राह्मण विधवा थी, ये प्रेग्नेंट हो जाती है, कोई इनका रिश्तेदार इनके साथ, ठीक, ये गलत हरकतें हैं, उस समय शोषण करते थे लोग। अब वो या फिर तो उनको मरना पड़ेगा अगर प्रेग्नेंट होगी तो विधवा, या फिर अपने बच्चे को मारना पड़ेगा। इनके पास दो ही चारे थे, या फिर बच्चे को फेंकना पड़ेगा। तो Mahatma jyotiba phule साहब ने इस अमान्य काम को खत्म करने के लिए अनाथालय खोले, कहा कि जो भी विधवा औरत अपने बच्चे को जन्म देना चाहिए वो यहाँ आ जाए, मैं उनका खाना, महात्मा ज्योति, सुनो, वो व्यक्ति पैसा खाई, सरकार से पैसा नहीं मिल रहा है, ना ही उन लोगों से पैसा ले रहा है। जबकि आजकल जाएंगे हम किसी डॉक्टर किसी, किसी हॉस्पिटल में, वो पैसे भी लेते हैं, ट्रीटमेंट भी सही नहीं करते। बड़े बड़े हॉस्पिटल है, ऐसे पड़ता पता चलता पंद्रह लाख का बिल आ गया, नॉर्मल डिलीवरी भी नहीं करते आजकल, तो पेट फाड़ के निकालते हैं। आजकल का आदमी मुझे लगता है डेमोक्रेसी के बाद में आदमी हैवान हो चुका है, राक्षस, इन पे कोई कंट्रोल नहीं। देखो कंट्रोल जरूरी है इंसान, वो अब हर आदमी उड़ने की कोशिश कर रहा है, है ना, मतलब एकदम कहते हैं डेमोक्रेसी अच्छी है। महात्मा गांधी ने कहा डेमोक्रेसी एक आवश्यक बुराई है, इसमें बहुत सारी बुराइयां देखोगे आप, लेकिन ज्योतिबा राव फुले साहब जैसा नैतिक आदमी आज इस धरती पे मुझे नहीं लगता कोई है। फ्री ऑफ कॉस्ट, रहने की, खाने की, पीने की, सब कुछ, बच्चों की देखभाल के लिए सब कुछ अनाथालय खोले। इसके साथ साथ पर्चे और लगाए पूरे पुणे शहर में, पर्चे फ्री ऑफ कॉस्ट आई और मेरे पास रही है उन बच्चों का। मैं महात्मा फुले साहब ने कोई समिति नहीं बनाई इन बच्चों की देखभाल के लिए, विधवाओं की देखभाल के लिए, खुद अपने, खुद वो माँ सावित्रीबाई फुले खुद दोनों जाके उनके बच्चों की देखभाल करते। ठीक है, माँ सावित्रीबाई फुले प्रत्येक बच्चे को प्यार से पालते। जैसे काशीबाई का नाम लिया मैंने, तो उनका लड़का होता है यशवंत। लोग कहते हैं कि महात्मा फुले साहब ब्राह्मणों से नफरत करते थे। अरे नहीं करते थे, उन्होंने यशवंत को ही गोद लिया, यशवंत को गोद लिया जो ब्राह्मण पुत्र था, कोई बेटा नहीं था, उन्होंने यशवंत को गोद लिया जो लास्ट में जाके डॉक्टर बनते हैं इन्हीं की स्कूल में पढ़ के। ठीक, अब आपसे कोई पूछे तो बताना है, अनेक बच्चों को, अनाथ बच्चों को ईसाई धर्म से बचाया है।
तो Mahatma phule साहब ने क्या वुमेन्स के लिए उस समय आवाज नहीं उठाई? सोचो उस समय आवाज उठा रहे, क्या आज आप आवाज उठा सकते हो? बहुत सारी चीजों में नहीं उठा सकते आज भी। आज बहुत सारी चीजें हैं हिंदुस्तान। ये बंदा उस समय लड़ रहा था, सब रूढ़िवादी इसके खिलाफ है, मारने पीटने को तैयार है इस आदमी को, कोई साथ नहीं दे रहा, अकेला खड़ा है, अटक है। अब, अब उसी समय महात्मा देखो फुले साहब ने, अ, समाज में सोचा कि उन्होंने पुस्तक लिखी, लेख लिखे। अब समाज में चेतना फैलाने के लिए उन्होंने सत्य शोधक समाज की स्थापना कर दी। किसकी? सत्य शोधक समाज की स्थापना 24 सितंबर, लिख लेना भाई, 1873 में करते हैं सत्य शोधक समाज की। अब इस समाज में क्या था कि हम लोग एक जैसे ब्रह्म समाज है, इसमें लोग मिलेंगे, इसमें बातचीत होगी। इस समाज का मेन उद्देश्य क्या था? मेन उद्देश्य था कि सारी शूद्रों में कुरीति है। तो शूद्रों में क्या कुरीति है? कि दारू पीना, मद पीना, अपनी औरतों को सब खत्म करना, अंधविश्वास को खत्म करना है। अंधविश्वास नहीं, कोई भूत नहीं है, नहीं डरना है। साइंस है, तर्क है, तर्क है, तार्किक रूप से सोचना है, अंधविश्वास को खत्म करना है, हैं? उनके अधिकारों के लिए उन्हें जागृत करना है कि भाई आपके राइट्स है, आपका अधिकार है, आपकी जमीन है, आपका जंगल है, ठीक बराबर। अधिकारों के लिए लोगों को जागृत करना, मानसिक व धार्मिक दासता से मुक्त करना। कि जैसे अभी देखो, अ, फुले साहब तो मानसिक धारणा से लोगों को मुक्त करने के लिए बहुत कुछ कर रहे थे। मैं मेरे दोस्तों की भी बोल देता हूँ, अभी की, अभी भी लोग पता है मानसिक, अभी नियो कास्टिज्म चल रहा है इंडिया में कि कोई अगर आईएएस है, आपका दोस्त है, जानते भी नहीं हो उसको, जानते जैसे वो आगे उसकी आरती उतारना शुरू, और उसी समय कोई चपड़ासी है, कोई पियोन भाई है अपना, कोई थर्ड ग्रेड मास्टर लगा हुआ, उसको उतनी रेस्पेक्ट नहीं मिलती, नहीं मिलती। गुणगान करते हैं, अरे भाई नहीं, ये गलत है, हम वापस नियो कास्टिज्म में जा रहे हैं। बढ़िया बात है यार, आप लगे हो देश सेवा करिए, बहुत बढ़िया सम्मान आपका, आप अपना काम कर रहे हैं, हम आपको सम्मान देंगे एज ए इंसान। आप एज ए इंसान बढ़िया तो इज्जत मिलेगी, इंसान बढ़िया नहीं निकलो यहाँ से। ये एटीट्यूड खाया है हम लोगों में, खत्म हो चुका है हम लोगों में। बड़ी बड़ी बातें हैं ना भाई साहब वो आईएएस है, उसने कह दिया तो बस मानना ही पड़ेगा। अरे तर्क तो लगाओ, बढ़िया बात है यार, आईएएस है, काम कर दूं तेरा, हम पे चढ़ेगा। लेकिन समाज में क्या है, आजकल लोग रील बना रहे हैं, आईएएस की एंट्री देखो, तो गलत काम, गलत बात है। अब मानसिक गुलामी में जा रहे हो। फुले साहब उस समय उस मानसिक गुलामी से मुक्त कराने की कोशिश कर रहे थे, आज हम नियो कास्टिज्म में जा रहे हैं, खुद को धकेल रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं उनको। अरे बढ़िया बात है यार, इज्जत सबकी करो। अगर एक कोई पियोन भी है, थर्ड ग्रेड में भी लगा है कोई आदमी, वो देश सेवा कर रहा है, वो जितनी देश सेवा वो कर रहा उतनी भी वही कर रहा है।
ठीक है, सब देश सेवा कर रहे हैं, लेकिन ये आलतू फालतू के टर्म पर आप जानते नहीं हो, आगे जाके ओ साहब आरती टाइप भैया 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 ये वो वो। मैं बतरा पे खुद देखता हूँ कि भाई साहब ने इंटरव्यू दिया तीन बार यूपीएससी तो क्या करें भाई, बढ़िया बात है दी है, बहुत बेहतरीन है, आपका सराहनीय, लेकिन उनको ज्यादा तवज्जो देना ये चीजें गलत, ये नियो कास्टिज्म है। आप उनके लिए आते ही नहीं भैया बैठे रहेंगे हम पानी लाएंगे, क्या भैया क्या बकवास है ये, काम कर यार तू तेरा, ये मानव के आधार पर तेरी इज्जत है, उस अपना रुतबा रोफा के आधार पर कोई इज्जत नहीं दी। न्यू कास्टिज्म आ चुका है हिंदुस्तान में, आप देखोगे थोड़े दिनों, और हम सब इसमें गिरफ्त में आते जा रहे हैं, इतनी गजब की गिरफ्त में आते जा रहे हैं कि समझ में नहीं आ रहा कि हम जाएंगे कहाँ। अरे मरना है भाई एक दिन, इज्जत से स्वाभिमान से जीना सीखो। आप गलत करो मत कुछ भी, क्या प्रॉब्लम है? आज तो संविधान है हमारे पास, हम आजाद हैं, फिर भी मानसिक गुलामी नहीं जा रही। तो महात्मा फुले साहब ने धार्मिक दासता और मानसिक गुलामी से भी लोगों को आजाद कराया। अब जो सत्य शोधक समाज थे उसके अध्यक्ष कौन बने? jyotiba phule साहब, और नारायण राव साहब बने सचिव। एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। अब प्रतिज्ञा लेनी पड़ती थी खांडे भगवान खांडे राव के नाम से शपथ लेनी पड़ती थी। अब समाज का लक्ष्य क्या है? समाज का लक्ष्य ये था, मुख्य सिद्धांत समाज के, देखो ये तो उद्देश्य थे, मुख्य सिद्धांत क्या है कि मन, सभी मनुष्य एक ईश्वर की संतान है, कि हम सारे एक भगवान की संतान है, ईश्वर सभी का अभिभावक है, हम सबका गार्जियन है। जिस प्रकार माँ के पास अपनी निष्ठा पाने के लिए, अपने पिता को प्रसन्न करने के लिए किसी बिचौलिए की आवश्यकता नहीं होती। माँ से बात करने, पापा से बात करने, आप किसी बिचौलिए को जाओगे, पापा पापा है उनकी भाई प्यार पाने के लिए नहीं, तो उन्होंने कहा कि उसी तरह हमें भगवान की निष्ठा पाने के लिए हमें किन्हीं पुरोहित वर्ग की जरूरत नहीं है। क्या कहा? हमें पुरोहित वर्ग की जरूरत नहीं है, आवश्यकता नहीं है। इन सिद्धांतों को जो स्वीकार करेगा वो व्यक्ति ब्रह्म कहीं सत्य शोधक समाज का क्या बन जाएगा? सदस्य बन जाएगा। तो अब जो चेतना निम्न जाति के लोगों के लिए समान लोगों के समान और अधिकारों के संघर्ष के लिए जो ज्योतिराव फुले साहब ने जो ज्योति जलाई थी, क्या वो ज्योति आज बुझ गई? वो आप खुद देखना कि आप क्या कर रहे हैं। ठीक, कोई आपका दोस्त, मैंने देखा है कि मेरे खुद के दोस्तों ने देखा है, कोई लड़का अगर कांस्टेबल की तैयारी करता है, कोई यूपीएससी की तैयारी करता है, तो वो लोग उनमें भी डिफरेंस करते हैं कि यार ये दिल्ली पुलिस की तैयारी करता है, ये यूपीएससी करता है, इसकी इज्जत करो। क्यों भाई? दोनों बराबर है। खुद देखना। और ये तो उस कोचिंग से पढ़ता है, ये उस यूनिवर्सिटी से पढ़ के आया है, उसको इज्जत देते हैं। जब भी कोई गांव की कॉलेज स्कूल से उसको ना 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 यार ये ये हिंदी मीडियम का, ये इंग्लिश मीडियम वाला है। तो ये नियो कास्टिज्म आ चुका है भाई, और आने वाले टाइम इतना गजब स्टैब्लिश हो जाएगा, इसको तोड़ना मुश्किल हो जाएगा हम लोगों को। हाँ, तो ज्योतिराव फुले साहब को पढ़ो और इसको तोड़ने की सोचो खुद।
अब अब इस समाज में होता क्या था? सत्यशोधक समाज में क्या होता? समाज की हर संडे को एक बैठक होती थी। इस बैठक में यह कहा जाता कि सबको अनिवार्य शिक्षा एजुकेशन लेना है। देखो, देशभक्त की बात आती है। देखो, उसी समय स्वदेशी का प्रचार कौन कर रहे थे? स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती Mahatma jyotiba phule के प्रशंसक थे, फैन भी थे। समकालीन अठारह में बनता है आर्य समाज। अठारह में सत्यशोधक समाज है। स्वामी दयानंद सरस्वती स्वदेशी वस्तुओं की बात करते हैं, तिलक साहब स्वदेशी वस्तु।
तो Mahatma jyotiba phule साहब का विरोध होने लगा। तो उस समय न्यूज़पेपर में उनका विरोध होता था। अब Mahatma jyotiba phule साहब चाहते थे कि उनका भी अब व्यू जनता तक और महाराष्ट्र के बाहर भी व्यू जाए, लोग समझे, तो उन्होंने एक न्यूज़पेपर निकाला, दीन बंधु। कौन सा न्यूज़पेपर? दीन बंधु। अब ये न्यूज़पेपर उन्होंने अपने मित्र करसर राव भालेकर की सहायता से दीन बंधु न्यूज़पेपर लिखा। इस न्यूज़पेपर उन्होंने ब्राह्मणवाद पर विरोध किया, उन्होंने कृषकों की बात की, बंबई में जो श्रमिक थे उनकी भी बात की, ठीक है, श्रमिकों के लिए, किसानों के लिए प्रत्येक आर्टिकल लिखे इसमें, शूद्रों की बात की। अब इस न्यूज़पेपर का विरोध करता था वो था वात्रा हार, वातर, वातर हर, कौन सा? वात्रा, वाता र, वात्रा हर, वात्रा हर, ठीक, मेरे से उच्चारण नहीं हो रहा है, सॉरी भाई, वात्रा हर। यह सत्यशोधक समाज पे और दीनबंधु पे प्रहार करता था, उसके बारे में यह है वात्रा। अब इसी समय इसी न्यूज़पेपर में उन्होंने लिखा दीनबंधु में ज्योतिबा भाई फुले साहब ने कहा कि मैं एक बात साफ कहना चाहता हूं कि यह सत्य है कि ज्ञान की कुंजी पंडितों के पास है, ब्राह्मणों के पास। क्या ज्ञान की कुं-, कुंडली ब्राह्मणों के पास है, उनकी सहायता के बिना हमारा उत्थान नहीं हो सकता। और ये याद रखना, ब्रह्म समाज में जितने पंडित थे उससे ज्यादा ब्राह्मण सत्यशोधक समाज में थे, जो प्रगतिशील ब्राह्मण थे, ना कि रूढ़िवादी थे। ठीक, तो दीनबंधु न्यूज़पेपर पूछे तो आप बता दें। अब आपसे कोई पूछे ज्योतिबा भाई साहब फुले, अ, ज्योतिराव फुले साहब की विचारधारा, उन्होंने कहा ईश्वर को मनुष्य ने बनाया है, मनुष्य ईश्वर की भलाई करे। अगर कोई, कोई अपने ही देश के लोगों का शोषण करता है, उसे परेशान करता है धर्म के नाम पे, सोचो कोई व्यक्ति अपने देश के व्यक्ति को परेशान करता है, धर्म के नाम पर भी परेशान कर रहा है, हैं? तो क्या है, उसका शोषण कर रहा है ना, तो उस देश का वो, वो धर्म हो सकता है, वही ना ही वो देश प्रेम हो सकता है कि वो व्यक्ति ना तो धार्मिक होगा ना ही देश प्रेमी होगा। हमें भाईचारे को आगे बढ़ाना है। क्या? भाईचारे को आगे बढ़ाना है। उन्होंने ये भी कहा सहिष्णु मनुष्य को शांति सुख प्रदान होना चाहिए। तो किसी भी को भी कहा कि कोई भी व्यक्ति दरिद्र अपने भाग्य की वजह से नहीं, वो लोग कहते हैं कि दरिद्र इसलिए कि इसका ये भाग्य में लिखा था, नहीं नहीं, इसके लिए समाज जिम्मेदार है।
समाज की गलतियाँ है कहीं ना कहीं। तो ज्योतिबा बाई jyotiba phule साहब की विचारधारा में आपसे पूछे और भी विचारधारा देखो। उन्होंने कहा कि विचारों की क्या होनी चाहिए? स्वतंत्र, कोई भी उस पर लगाम नहीं लगाएगा। दूसरा, लिखने की क्या होनी चाहिए? स्वतंत्रता, कोई भी कुछ भी लिखे, कोई किसी को बोलेगा नहीं। विचारों को प्रकाशित करने की स्वतंत्रता, भाषण और स्वतंत्रता, भाषण की स्वतंत्रता, ईश्वर पर क्या है ये अधिकार, ये भगवान ने हमें अधिकार दिया। लेकिन इस पे एक उन्होंने पॉइंट लगा, अलग विराम ये लगा के कहा कि लेकिन आप इतना भी नहीं करोगे कि इससे किसी दूसरे को प्रभावित हो, कोई दूसरे के अधिकार हनन हो, आप ये नहीं करो। ठीक है। तो कहा कि जो व्यक्ति सदाचरण करेगा, जो एक, एक तो व्यक्ति ऐसा आचरण करेगा, दूसरा सदाचरण करने वाला व्यक्ति क्या होता है? सत्य का अनुयायी होता है। जो व्यक्ति दूसरों की राजनीतिक और धार्मिक विचारों की आलोचना नहीं करता, ठीक है, दूसरों को परेशान नहीं करता, वे क्या है? सत्य के अनुयायी। अपने माता पिता का आदर का आदर करता है, वो भी क्या सत्य के अनुयायी। तो सत्यमेव जयते का पहला नारा सामाजिक आधार पे दिया था Mahatma jyotirao phule साहब ने। इनके जितने भी पत्र लेख वगैरह होते थे उन सब के ऊपर सत्यमेव जयते लिखा होता था। अब राजनीतिक रूप से आपसे कोई क्वेश्चन पूछे तो सत्यमेव जयते का नारा दिया था मदन मोहन मालवीय साहब ने 1918 में, जब कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे। ठीक, अब आपसे क्वेश्चन पूछे तो इस क्वेश्चन को कर देना। अब लास्ट में जब कांग्रेस की स्थापना होती है अठारह में, तो Mahatma jyotirao phule साहब कहते हैं कि मैं कांग्रेस में विश्वास नहीं करता। क्यों? उनसे पूछा क्यों, तो उनका स्टेटमेंट था मुझे कांग्रेस के नेताओं पे कोई विश्वास नहीं है, क्योंकि वे तब तक राष्ट्रीय नेता नहीं हो सकते जब तक कि वे समाज के शोषित वर्ग के कल्याण के लिए काम ना करें। कहा मैं कैसे राष्ट्रीय नेता मान लूं? आप कुछ इलाइट सोसाइटी को लेकर आप एक संस्था बना लेते हो, मैं कैसे मान लूं आपको? तो jyotiba phule साहब, अब एक घटना होती है हिंदुस्तान में, ड्यूक ऑफ कनॉट। ठीक, अभी ड्यूक ऑफ कनॉट कौन है? ड्यूक ऑफ कनॉट का मतलब महारानी का पुत्र। हिंदुस्तान आता है अठारह सौ अट्ठासी में। कब? अठारह सौ अट्ठासी में। तो पूना में jyotiba phule साहब का, jyotiba phule साहब का एक प्रशंसक था हिरी राव जी चिपलूणकर। वो एक खाना आयोजन करता है। उस खाने में ड्यूक ऑफ कनॉट और उनकी पत्नी भी आती है। उस समय jyotiba phule भी उस खाने में जाते हैं, एक बेंच पे खाना करते हैं। तो jyotiba phule साहब निडर रूप से उनको कहते हैं ड्यूक ऑफ कनॉट को कि जो आप ये चमक दमक देख रहे हो ना भाई साहब, ये हिंदुस्तान नहीं है। अगर आपको वास्तविक हिंदुस्तान देखना तो गाँव में जाइए, वहाँ के लोगों को देखिए, वहाँ भोजन नहीं मिल रहा है, पहनने को कपड़ा नहीं है, लोग नंगे पैर फिर रहे हैं। किनको बोला? ड्यूक ऑफ कनॉट को।
क्यों? कि ज्योतिबा बाई फुले साहब खुद किसानों के बीच में रहते थे, किसानों के मसीहा थे, वो उनके दुख दर्द और उनकी किसानों की जो आर्थिक स्थिति उनके बारे में जानते थे, वो आर्थिक मुक्तिदाता भी कह सकते हो ज्योतिराव फुले साहब को। तो आपसे पूछे तो इसके बारे में जवाब देना। अब ज्योतिबा बाई राव फुले साहब जब अंतिम समय सांस ले रहे थे तो उन्होंने किताब लिखी। किताब का नाम था सार्वजनिक सत्य कर्म। कौन सी? सार्वजनिक सत्य कर्म। इस बुक में इन्होंने लिखा कि पुरुष और स्त्री को सत्कर्म करना चाहिए। क्या करना चाहिए? सन्मार्ग पे चलना चाहिए, गलत काम मतलब नैतिकता के बारे में इन्होंने बताया। इन्होंने ये भी कहा कि इससे ईश्वर प्रसन्न रहेगा। ज्योतिराव फुले साहब ने ये कहा। लेकिन ये किताब इनकी मृत्यु के बाद में छपती है। ठीक, सत्यशोधक समाज का आंदोलन क्या था? लोग बहुत सारे बहुत सारे विद्वान ये कहते हैं कि सत्यशोधक समाज का आंदोलन गैर गैर ब्राह्मण आंदोलन था, इसमें कोई ब्राह्मण नहीं था। ये बात गलत है। इस आंदोलन के कर्णधार, कर्ता धर्ता भी कौन थे? ब्राह्मण ही थे, जो प्रगतिशील ब्राह्मण। तो ज्योतिराव फुले साहब को लकवा मार जाता है, दो साल के बाद में उनका देहांत हो जाता है, सत्ताईस नवंबर अठारह सौ नब्बे। तो इसी के साथ सारा बयान राम राम। आप देखिए कुछ चीज़ देखो, उच्चारण मेरा गलत हो सकता है बहुत सारी जगह, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। मेरा इंटेंशन कुछ नहीं है ऐसा, कुछ उच्चारण गलत करूँ, लेकिन टंग है, मारवाड़ी टंग थोड़ा बहुत निकल जाती है उच्चारण। तो आप समझो उस चीज़ को और वीडियो देखो, और कुछ चीज़ हो कि आपको लगे कि यार हाँ मुझे ये इस वीडियो में लाना चाहिए जो एग्जाम के व्यू से अच्छी हो, मनोरंजन के लिए नहीं, तो बताना कि अगले वीडियो में थोड़ा सुधार करूँगा। सारा बयान राम राम, जय हिंद, भारत माता।